कृष्णाय वासुदेवाय हरे परमात्मने प्रणतक्लेशनाशाय गोविंदाय नमो नमः। प्यारे मित्रों, जय सिया राम, जय माता दी। मित्रों, आज हम आपसे चर्चा करें कि भगवान बुद्ध को, जो बुद्ध ग्रह हैं, बुद्ध को प्रसन्न करने का क्या उपाय है, कैसे बुद्ध को शांत किया जाए, अरिष्ट बुद्ध को कैसे प्रसन्न किया जाए, तो ये आज हम आपको बताने का प्रयास करेंगे। सबसे पहले बुधवार के दिन ओम बुम बुधाय नमः इस मंत्र का आपको यथाशक्ति जितना भी जप कर सकते हैं इतना आपको जप करना है, और जब आप जप करेंगे तो आपको लाभ की प्राप्ति होगी। दूसरा, बुधवार को हरे वस्त्र, मूंग ऐसी वस्तुओं का आपको दान भी देना है। हरे वस्त्र का दान देना है, मूंग का दान देना है, और ये किसी मांगने वाले को आप दीजिएगा, इससे भी आपको लाभ प्राप्त होगा। बुधवार को हरे हकीक का भी दान दिया जाता है, तो वो भी दे सकते हैं। बुधवार को आप उबले हुए मूंग किसी गरीब व्यक्ति को दीजिएगा। उबले हुए मूंग, साबुत मूंग उबाल करके आप किसी को भी दान स्वरूप दे सकते हैं। बुधवार के दिन भगवान गणेश का पूजन करें, गणेश भगवान को दूर्वा चढ़ाएं और इसके साथ साथ में बूंदी के लड्डू भी भगवान गणेश को समर्पित करना चाहिए। ओम गंग गणपतये नमः इस मंत्र का आपको जप भी करना चाहिए। और मित्रों, इसके साथ साथ मैं पहले की भी काफ़ी वीडियोस में आपको बता चुका हूं कि बुद्ध को प्रसन्न करने के लिए किन्नरों की पूजा करनी चाहिए। किन्नरों को हरा वस्त्र है, हरे कलर की चूड़ियां हैं, हरे कलर की साड़ी है, ऐसी वस्तुओं को आपको उनको देना चाहिए। गणेश मंदिर में कांसे के दीपक में आपको ज्योति जलानी चाहिए। चींटी, पक्षी, गाय, कुत्ते को नियमित रूप से आपको भोजन देना चाहिए और गायत्री मंत्र का पाठ करें। बुध की दशा है, कोई बात नहीं, परेशान मत होइए। किसी ब्राह्मण से भी आप सपाद लक्ष गायत्री मंत्र का अनुष्ठान करवा सकते हैं या स्वयं कर सकते हैं। हरे रंग का तोता आपको अपने घर में पालना होता है। हरे रंग के तोते को आप अपने घर में पाल करके रखिएगा। बहन, बेटी, बुआ, मौसी, आप इन सभी का सम्मान करिएगा। तुलसी पत्र का सेवन करते रहिएगा। घर में खंडित टूटी हुई फटी हुई किताबें, टूटी हुई मूर्तियां, खंडित मूर्तियां घर के अंदर आपको नहीं रखनी है, घर की छत पे नहीं रखनी है। यदि इस तरह से हैं तो उनको नदी में प्रवाहित कर दें, किसी पेड़ के पास में रख दें, या ऐसी कोई जगह नहीं है तो ज़मीन में गड्ढा खोद करके उसमें बंद करके ऊपर से आप मिट्टी डाल दीजिएगा। तो इन छोटे छोटे से उपायों को आपको करना है और इन उपायों को करने के साथ साथ आपको लाभ की प्राप्ति होगी। मित्रों, फिर मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। जय माता दी, जय माँ गंगा।